Hello everyone, welcome to the paramedico world. So in this video मैं बात करने वाला हूँ कॉमन paramedical entrance exam से related. So as you know very well कि इसका जो है एंट्रेंस एग्जाम कंडक्ट हो चुका था और सारी फर्स्ट काउंसलिंग का प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद इसका कल allotment letter release हो गया है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर। सो, यही इन्फॉर्मेशन देने के लिए मैं इस वीडियो में आया हूँ। साथ ही साथ मैं बात करने वाला हूँ कि कौन कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे at the time of admission और मॉपअप राउंड कब से शुरू होने वाला है। और साथ ही साथ आपसे एक मोस्ट ऑफ द मैंने स्टूडेंट के क्वेश्चंस देखे हैं कि वो पूछ रहे हैं कि वह कॉलेज को चेंज कर सकते हैं, course चेंज कर सकते हैं। तो इसी से रिलेटेड मैं इस वीडियो में इंफॉर्मेशन लेकर आया। तो बिफोर स्टार्टिंग वीडियो अगर आप चैनल पर नए हैं then first of all channel को प्लीज़ subscribe कर दीजिए और साथ ही साथ bell icon को प्रेस करना ना भूलिए ताकि ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस आपको फ्यूचर में भी टाइम टू टाइम मिलती रहें। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट करते हुए let's begin this video. तो कल यूनिवर्सिटी ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट पर allotment letter को रिलीज़ कर दिया है। I hope कि आप सभी ने अपना लेटर चेक कर लिया होगा। कुछ स्टूडेंट को कॉलेज अलॉट हुआ होगा और कुछ को नहीं भी हुआ होगा, बट वो टेंशन ना लें क्योंकि अभी मॉपअप राउंड होगा, वो उसमें पार्टिसिपेट कर सकते हैं। साथ ही साथ उनको बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशन जिनको गवर्नमेंट कॉलेज अलॉट हो चुका है या फिर जो भी उनका मनपसंद कॉलेज था वो उन्हें अलॉट हो चुका है। सो अब फाइनली माइंड में क्वेश्चन आता है कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे एडमिशन के टाइम पर। फर्स्ट ऑफ ऑल तो मैं बात कर लेता हूं कि आपको allotment letter कैसे चेक करना है अगर अभी तक जिन स्टूडेंट ने अपना allotment letter चेक नहीं किया है। सबसे पहले वो अपनी Abvmu की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाएगा। उस वेबसाइट पर जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो वहाँ पर CPET first counselling option आ रहा होगा, उस पर आप क्लिक करेंगे। रेड कलर का ऑप्शन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करने के बाद अगेन नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और CPET 2023 एक ऑप्शन आ रहा होगा, उसमें नीचे रजिस्ट्रेशन एंड इंफॉर्मेशन ब्रोचर का ऑप्शन आ रहा होगा। जो येलो कलर का ऑप्शन होगा लॉगिन एंड रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन होगा, उस पर आप क्लिक कर देंगे। Then आप फिर से नीचे स्क्रॉल डाउन करके apply for first counselling blue colour का ऑप्शन आ रहा होगा, उस पर क्लिक करेंगे। उस ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद एक साइड में ऑप्शन आ रहा होगा allotment letter एंड वहाँ पर आपको अपना allotment letter पता चल जाएगा अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट हुआ होगा। इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं अपना allotment letter. At the time of admission आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी मैं उसकी बात कर लेता हूँ। इस टॉपिक से रिलेटेड मैंने लास्ट ईयर भी वीडियो अपलोड की थी cpet एग्जाम के लिए कौन से डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे। मैं उसी वीडियो को फिर से प्ले कर देता हूँ, आप देख लीजिए और समझ लीजिए कि कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको at the time of admission लेकर जाने होंगे अपने साथ में।
तो आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लेकर जाना है आप उसके बारे में जान लीजिए। तो फर्स्ट जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है वो है national certificate xerox copy of valid passport attested, मतलब कि कोई भी आपको वैलिड आपकी आईडी होनी चाहिए, जस्ट एग्जाम्पल और आधार कार्ड वो सभी के पास होता है। नेक्स्ट है डोमिसाइल सर्टिफिकेट ऑफ यूपी, मतलब कि आपके पास यूपी का क्या होना चाहिए? अगर आप यूपी से हैं तो आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट यानी कि निवास प्रमाण पत्र होना चाहिए। नेक्स्ट है आपका एडमिट कार्ड इशूड बाय, आपके पास एडमिट कार्ड होना चाहिए, होगा ही। नेक्स्ट है proof of date of birth, यानी कि डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ चाहिए ओनली, तो आपकी टेंथ की मार्कशीट जो होगी वो एलिजिबल होगी, जिसका सर्टिफिकेट और मार्कशीट अलग अलग होगी तो वो अपना सर्टिफिकेट लिए जाएगा। नेक्स्ट है tenth board marksheet, twelfth marksheet, twelfth certificate. तो आजकल जो स्पेशली जो होते हैं मतलब उसमें सर्टिफिकेट और मार्कशीट वो सेम ही होते हैं, एक ही होता है। तो आपकी मतलब टेंथ की मार्कशीट और ट्वेल्थ की मार्कशीट दो तो इम्पोर्टेंट ही है। नेक्स्ट है valid S T S T, अगर आप इन कैटेगरी जो कैटेगरी लिखी है इनसे बिलोंग करते हैं तो आपके पास आपका कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये नाइन पॉइंट आप छोड़ सकते हैं, टेन पॉइंट भी नहीं ज़रूरी है। इलेवन पॉइंट है स्कूल लीविंग, यानी कि आपकी टीसी होनी चाहिए, ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट अगर ये आपके पास प्रेजेंट टाइम नहीं है तो आप इसे बाद में भी दे सकते हैं। School leaving bonafide it means character certificate या only TC is valid, TC he important होती है, वो अगर नहीं है तो आप एप्लीकेशन रेडी करके ले जा सकते हैं। नेक्स्ट ट्वेल्व नंबर पे है माइग्रेशन सर्टिफिकेट, जो आपको स्कूल छोड़ते समय मिला होगा। थर्टीन नंबर पर है medical fitness stating mental and physical, एक आपको मेडिकल सर्टिफिकेट तैयार करना पड़ेगा एक वैलिड एमबीबीएस डॉक्टर से कि आपकी जो मेंटल एंड फिजिकल कंडीशन है वो बेटर है और बिल्कुल ओके है। नेक्स्ट है फोर्टीन नंबर पे notarise non judiciary bond on stamp paper of rupees ten, mandatory to submit at final admission. तो इसका ये मतलब है आपको स्टैम्प पेपर पे एक शपथ पत्र लिखवाना, शपथ पत्र पर मतलब ये होता है कि आप कॉलेज के all the rules and regulation follow करेंगे और कोई भी कॉलेज में दिक्कत नहीं आने देंगे। तो ये जो कुछ डॉक्यूमेंट्स है, और एक अगर आपने ट्वेल्थ के बाद वन ईयर टू ईयर के जितने भी ईयर का आपने कुछ भी नहीं किया है ट्वेल्थ के बाद और अब ये कोर्स करने जा रहे हैं तो आपको एक गैप सर्टिफिकेट रेडी करवाना चाहिए, जो भी एक जो वो भी एक स्टैम्प पेपर पे ही रेडी होता है। और अगर आपने कोई और कोर्स किया है तो आपको उस कोर्स के ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट या फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो वो कोर्स के आपको ले जाने।
अब मैं उन स्टूडेंट की बात कर लेता हूँ जिनको जो कॉलेज अलॉट हुआ है वो वहाँ पर एडमिशन नहीं लेना चाहते हैं या उन्हें अपने मनपसंद का कोर्स नहीं मिला हो। फर्स्ट ऑफ ऑल मैंने आपको पहले ही अवेयर किया था कि चॉइस फिलिंग को ध्यान से कीजिएगा। मैंने कुछ कुछ स्टूडेंट का ये क्वेश्चन देखा है कि वो कह रहे थे मुझे सेकंड वाला कॉलेज चाहिए था बट मुझे फर्स्ट मिल गया, क्योंकि उन्होंने उसकी प्रेफरेंस ही सेकंड रखी थी। मैंने फर्स्ट पहले भी वीडियोज़ में आपको अवेयर किया था कि चॉइस फिलिंग को ध्यान से कीजिएगा। अब मैं नेक्स्ट थिंग बात कर लेता हूँ, अगर आपको चलिए जो हुआ हो गया, अब आपको कॉलेज अगर चेंज करना है या कोर्स चेंज करना है तो स्पेसिफिक आप कोर्स या कॉलेज नहीं चेंज कर सकते, आपको अपनी सीट से रिज़ाइन देना होगा। सो जो इसका तेरह को, तेरह अगस्त को क्या होने वाला है, तेरह अगस्त को इसकी जो सीट मैट्रिक्स है वो आने वाली है मॉपअप राउंड के लिए। देन आप चौदह तारीख को क्या कर सकते हैं, चौदह तारीख को आप अब जो भी सीट आपको अलॉट हुई है चौदह तारीख तक आप उस सीट से रेजिग्नेशन दे सकते हैं। तो ये आपका प्रोसीजर रहेगा। अगर आपको अपना कॉलेज नहीं अच्छा लग रहा है जो आपको अलॉट हुआ है तो चौदह तारीख तक आप इससे रेजिग्नेशन दे सकते हैं। उसका क्या प्रोसीजर रहेगा उसके लिए मैं स्पेसिफिक वीडियो अपलोड कर दूंगा। सो ये तो आपका रहेगा कि कैसे आपको कॉलेज चेंज करना है। एंड देन आप अगेन रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं मॉपअप राउंड के लिए 16 अगस्त से। सो ये आपका प्रोसीजर रहेगा अगर आपको कॉलेज चेंज करना है या कोर्स चेंज करना है। स्पेसिफिक कोर्स चेंज नहीं होता है, आपको पूरे अपनी सीट से ही रिज़ाइन देना होगा चौदह तारीख तक। जो भी डिटेल है कब तक वो साइड में आपको शो हो रही होगी आप देख सकते हैं। सो, मुझे यही सारी इन्फॉर्मेशन से आपको अवेयर करना था। आई होप कि काफ़ी डाउट्स आपके क्लियर हो गए। कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में मैसेज कर सकते हैं और साथ ही साथ मुझे insta पर भी कांटेक्ट कर सकते हैं। आई विल ट्राई कि मैं आपके सारे डाउट क्लियर कर सकूँ। At the end of the video यही कहूँगा, चैनल पर अगर आप नए थे तो प्लीज़ बिना subscribe किए मत जाइएगा चैनल को छोड़कर, और साथ ही साथ bell icon को भी प्रेस कर दीजिएगा। और वीडियो अगर अच्छी लगी हो और उससे आपको कोई ना कोई इन्फॉर्मेशन मिली हो तो प्लीज़ लाइक भी कर दीजिएगा। तो चलिए यहीं पर वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए।